नशे में धुत होकर Rajat Ne की आशिका की जमकर पिटाई। आशिका ने Savi से मांगी मदद, Savi बनी आशिका की रक्षक, Rajat को सिखाया सबक। जी हाँ, दरअसल हम बात कर रहे हैं Star Plus show Ghum Hai Kisikey Pyaar Mein की, जिसका आने वाला एपिसोड पूरी तरीके से ट्विस्ट एंड टर्न से भरा होगा, जहां हम देखेंगे कि किस तरीके से Rajat शराब के नशे में धुत हो जाएगा और इसके बाद कहीं ना कहीं आशिका की जमकर पिटाई करने लग जाता है। Rajat आशिका के ऊपर हाथ उठाते हुए नजर आता है और कहीं ना कहीं कांच के टुकड़े को हाथ में लेकर आशिका को धमकी देता है और जान से मार देने की बात कहता है। जहां पे Rajat से आशिका काफी ज्यादा डर जाती है, लेकिन फिर भी सच नहीं उगलती। तो वहीं दूसरी तरफ Rajat लगातार ही आशिका से सच उगलवाने की कोशिश करते हुए नजर आता है और अपने सवालों का जवाब मांगता है। जिस बीच आशिका Rajat को धक्का देकर दूसरे कमरे में जाती है और खुद को वहां लॉक करके तुरंत ही अर्श की मदद मांगती है, जहां अर्श आशिका की मदद करने से साफ इनकार कर देता है और पुलिस कॉल करने से भी मना कर देता है। अर्श बड़ी ही चालाकी से ये सारी बातें Savi तक पहुंचाने की कोशिश करता है, जहां पर Savi आशिका की मदद करती है, Rajat को आशिका से बचाती है और इसके बाद Rajat को संभालते हुए नजर आती है। यहाँ सभी Rajat को जमकर फटकार लगाते हुए दिखाई पड़ रही है और कहीं ना कहीं Rajat का ये सच Savi सही से छिपाते हुए भी नजर आ रही है। वेल, तो इस पे क्या है आपकी राय, हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं। साथ ही ऐसे और तमाम खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।